नमस्कार पहला ग्राम राम जया उत्राखंड जयावद्र विशाल रादे रादे हरेकिष्णा मैं अमन सिंग विष्ट आज आपका सामनी उपस्ति धोई चा एक विशे सुचना का खारतीर तो यू सुचना चा उत्राखंड द्वारी का उत्रैनी समीती का द्वारा और 14 जन्वरी 2024 नयों साल मा रविवार का दिन सेक्टर चोदा वेगास मौल का समीप एक भहती भव्य उत्रैनी महोत्सव को कारिकरम रख्यू चा द्वारी का उत्राखंड उत्रैनी समीती का द्वारा तो मेरू आप से जदगभी दिली इंस्यार मा दिली मा रेण वाव उत्राख चा कि आप लोग जरूर उत्रैनी महोत्सव मा जरूर सामिली होयां अपनी उपस्तेती धर्ज करायां कि यह आईजन सिर्फ उत्राखंड का जो दिली एंस्यार मार लोग रहना चा बहुत सालूबटी और अपनी सस्कृत्तिते भूहिल गयां उते या दिनानों को यह आईज जादा वे का बारा मां भहुत कुछ आप लोग उते देखण को मिललू और भहुत कुछ सीखण को मौका मिललू किले की हम धिरे धिरे अपना जो सस्कृत्तिता हुए ते भिशना चा तो मैं आप लोग उसे परसनल रिक्वेस्स कर दू कि आप लोग अपना बच्चू का अपना परिवार कर दगड़ी 14 जनवरी 2024 रविवार का दिन सेक्टर चोधा वेगास मॉल मा वेगास मॉल का साथ मा जो ग्राउंड चा वख मा जरूर पहुंच आप सभी को नमस्कार अगामी 14 जनवरी 2024 को द्वार का उत्राखंड उत्रहणी समिती द्वारा मकर सक्रांतिक प्लक्स में भव्वे उत्रहणी महस्व का आयोजन किया जा रहा है सभी द्वार का निवासी और अंसियार के सभी उत्राखंडियों से निवेधन करते हैं कि अपनी फैमिली समेत आएं और इस कारिकरम की शोभाय बढ़ाएं उसमें भव्वे स्टोलों का आयोजन किया गया है और उत्राखंड के परिधानों का उसमें समाविश किया गया है तो आप सबसे अन्रोध है जादा से जादा से इंख्या में आकर उत्रहणी को सफल बनाएं जै उत्राखंड सबी को मेरा नमस्कार आज हम लोग उत्राखंड उत्राइनी का पर्व 14 जन्वरी को वेगस मॉल के बगल वाले ग्राउंड में दुबारा मनाने जा रहे हैं और ये प्रोग्राम हमारे लिए नहीं सिर्फ द्वारका वाशियों के लिए और दिल्ली वाशियों के लिए मनाय जा रहा है और ये प्रोग्राम हर हर साल आप लोग उत्राखंड की एकता अखंडता और अपनी संस्कृति को बचाय रखने का पूरा प्रियास करते हैं इसलिए ये प्रोग्राम हम लोग मनाते हैं और इसमें इस बार हम लोगोंने नए-नए कलाकर को अपने स्टेज में पूरे स्टॉल से हमारे जो की उत्राखंडी व्यंजनों से और उत्राखंडी ज्वैलरी से भरे हुए हैं जिसका आप लोग लुफ्त उठाएं सभी से मेरा अन्रोध है कि हैल्थ कैम्पी है तो आप लोग जरूर आए और अपना हैल्थ चेक अप कराएं सो देट हम लोग यह चीज उत्राखंड की एकता खंडता और पवित्रता का हैत्यावार मन तन मन और धन से मनाएंगे इस सबी को मेरा नमश्कार और जैहिं जै भारत जै उत्राखंडी समीती की वाइस प्रेजल शेशिरावत आप लोग से उंरोत करती हूं कि आने वाले 14 जनवरी 2024 में हमारा उत्क्रेणी का प्रोग्राम विगस मॉल के सामने है आप सब लोग आईए और वहां के मनुरंजनों का लुप्त उठाईए और सांस्कितिक कारेकरमों का लुप्त उठाईए और वहां के वेंजनों का भी लुप्त उठाईए ये कारेकरम सुभेरे दो बजे से लेकर रात के शोन applicable पर दो नौजे टक चलेगा और आप लोग भारी मत्रा में स्का आनन्द लिजे गू गूती नवासा, अमकी डाली Mountain Be गूती नवासा, अमकी डालीमा। गूती नवशा, जैहिन, जै भारत, जै उत्राकंट। नमस्कार सभी को द्वारका उत्तरा खंडी उत्रणी महोसव 2024 आने वाली 14 तारिक को वेगस मौल के सामने जो पारक है उसमें बड़ी दूमदाम से बनाया जाएगा दो बज़े से सुरू होकर पांच बज़े तक इसका हम नो बज़े तक रात को यह प्रोग्राम है कल्चरार है और उत्तरा खंडी और तरह तरह के वेंजंस हैं मिला है एक तरह का इसमें और कल्चरार प्रोग्राम्स हैं हैं हैंटatif कैम्प है और मैं आप सभीसे व्यंती करता हूं गुजारिस कर रहा हूं कि आप जरूर जरूर आइएगा और सहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है उत्राखंड के निवासी हैं, दिल्ली के भी जहां आप तक निवासी हैं, आप भी आईए, अगर आप दिल्ली में आ सकते हैं, और बाई चांस किसी वज़ा से आप नहीं आ सकते हैं, तो द्वारका और आसपास के रहने वालों को जरूर जरूर ये सूचना दीजिए, ताकि वो लोग इस मौके का फाइदा उठा सकें, और हमारे साथ इस जस्म में सामील हों, धन्यवाद हलो, सभी को नमस्कार, मैं बिरेंदर सिंग बिस वाइस परज़ेंट द्वारका उत्ताखण उत्राणी समित द्वारका से बोल लाओं, दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम हर साल उत्ताखण का फंक्शन जनुरी के महने में हम अपने सेक्टर 14 वेगास मौल के पार जैसे पालम, मदुविहार, उत्तम नगर, महुन गार्डन, द्वारका के सभी सेक्टर, सभी से अंडोद करूंगा, आप 14 जनुरी को द्वारका के अंदर लेगास मौल के पास है, अपने अपने सांतियों को लेका है, अपने शुमत्री को लेका है, और वहां पे बहुत सास प्रणाम सेवसोली में प्रिति कोटनाला द्वारका उत्रखन उत्राइनी समीति में अपने संस्कृतिक सचिवे के भूमिका में ओने चुँव, और आप दगर यही अपील और उमीद अखनुचे कि आप, जनकी आप सभी जन्द यक 2018 बठे की हमार उत्रखन उत्राइनी महा पर भोती धूमधाम से मनाई जान्दू, तो ये भी आन्वाले नव वर्ष मां, 2024 में भी यक उत्राइनी का अघाज हुन्चे, और आप देख सक्दू, मैं ठीक ग्राउंड बगलमा यक म्यार पिछने उत्राइनी महाफर्व जखोंडू, वो ग्राउंड छे, सेक्टर 14 वे सारा मनुरंजन आप आपका इंतजार में छे, वक हमार बौत सारा कलिकार, दिल दिगज कलकार भी आन्चे, रोही चोहान, दर्शन फर्सवान और हमारे उभरती, छोटी मुटी नन्नी कलकारा, शगुनो नियाल, जो की चमकता सितार अचे आजिक, वो भी आन्चे, हमार अगवत मनुराल कोन नी जान्द, पूरी दिल्ली मां वेका डंका बजीच, और उत्राखन में भी वो भी हमार दगड होलू, तो आप सभी दगड वकी बेठ होलू, द्वार का सेक्ट 14 वेकस मौले बागल मां, 14 जन्वरी आन्वाल 2024 मां, आप सभी ते उत्रेणी, मक्रेणी एवन नव वर्ष की बहुत-बहुत हार्दिक शुप कामना है, धन्यवाद वकी बेठ होलू, धन्यवाद जय देव, भूमी, जय उत्राखन और हर बार हम कुछ नया परिवर्तन करते हैं, और इस बार भी आपको कुछ नया पन देखने को मिलेगा, नए कलाकार, नए वेंजन, नई सांस्क्रितिक हमारे कारिक्रम, नई पोसाकें, हर टाइप में आपको कुछ नया देखने को मिलेगा, तो मेरी आप से सबसे विंती ह है कि 14 जन्वरी दो बज़े से रात 9 बज़े तक सेक्टर 14 अपोजिट वेगास मॉल आप सब पदार हैं अपनी फैमिली को लाएं अपने रिष्ट्योदारों को लाएं अपने पडोसियों को लाएं और जरूर आएं धन्यवाद तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों से जितने भी लोगों न यह वीडियो देखी चीकू बलावरगर के माध्यम से आप लोग जरूर आएंगे और वहां आने का सबसे बड़ा फाइदा यही है कि जो हमारी नई पीडिया हमारे बच्चे हैं जिनको अभी हमारे उत् फैमिली को आउगत करा सकते हैं क्योंकि हम अपने बच्चों को वो सारी चीज़ें नहीं दे पा रहे हैं लेकिन आज हमारे पास मौका है कि द्वारी का उत्राखंड उत्राइनी समीती का हम बहुत-बहुत आभार परकड़ करते हैं उनका धन्यबाद परकड़ करते हैं कि इतना अच्छा आयुजन वो करने जा रहे हैं और हम लोग को उन सब जिरू से रूबरू कराएंगे और खानपान का बेजबूसा का कल्चर का संस्किर्टी का संस्किर्ट प्रोग्राम का हम लोग एंजॉय करेंगे तो आईए चोधा तारी को मिलते हैं द्वारी का सेक्टर चोधा जनवरी 2024 को रविवार के दिन फिर से आप लोगों से एक बार विदा लेता हूं जय उत्राखंड जय बद्रिविस साल रादे रादे हरे किष्णा और जितने भी लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और अपना प्यार और आजिवात जरूर दें ताकि हमें आगे बनने का मोटिवेशन मिल सकें और हम आप लोगों के इंटर्टेन्मेंट के लिए अच्छे ची वीडियो बना सकें तो धन्यवाद बाई बाई